जब घडी का काटा करता है चार बजी का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों क्योंकि 4 बजी हम चक्रिविउ के साथ आपकी सामने पेश होते हैं। और चार ऐसे लोगों को चक्रवियों के चक्र में फसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, Capital TV में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रियाबिस्ट। आज चक्रिवियों के चक्र में फसे हैं विपक्षी गठ बंदन के नेता, पश्चिम बंगाल सरकार, चार बदमाश और पांच ठक इन सभी का आज सारा काला चिठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके बताते हैं सभी की करतूते मायवती ने दिया विपक्ष को जटका, मुसीबत में घिरी सियम ममता बनर जी, चार बदमाशों को पुलिस ने किया धेर, यूपी एस्टी अफ ने ठगो का किया भांडा फोड पहली खबर की शुडवात मायवती के तगड़े फैसले के साथ, जहां मायवती ने राम मंदिर का निमंत्रण स्वीकार कर सभी विपक्षियों को आइना दिखा दिया है, और लोगसभा चुनाओं को लेकर विपक्षियों की टेंशन बढ़ा दी है, विश्व हिंदू परि से शामिल नहीं हो पाएंगी, आपको बता दे कि अखिलेश यादू ने कहा था कि उन्हें अयोध्या में 22 जन्वरी को होने वाली प्राण प्रतिश्टा समारों का निमंत्रण नहीं मिला है, इस पर हिंदू विश्व हिंदू परिशत का कहना है कि उत्तर प्रदेश के दोन उनके दावे के मताबिक उन्हें ये नहीं मिला है, तो हम उन्हें दोबारा निमंत्रण भेज सकते हैं, मायवती को हमारा निमंत्रण मिला है, उन्होंने इसे स्विकार किया, लेकिन समहारों में शामिल नहीं होंगी, सभी राजितिक दलों के अध्यक्षों को प्राण प्र में शामिल होंगी या फिर अकेली ही चुनावी मैदान में उतरने का फैसला लेंगी कॉंग्रेस और समाजवादी पाटी ने फैसला मायवती पर ही छोड़ दिया है ऐसे में सब विपक्षी राम मंदिर को राजनितिक मुद्दा बनाकर अयोध्या जाने से इंकार कर रहे हैं तो वहीं मायवती ने नियोता स्विकार कर बड़े संकेत की और इशारा कर दिया है दूसरी खबर में बात मुसीबत में घिरी पश्चम बंगाल की सरकार की जहां अप्रेल 2020 में महराष्ट के पालगर में दो साध्यों और उनके ड्राइवर की भीड दुआरा हत्या कर दी थी इस मामले में ततकालीन उद्धव ठाकरेश सरकार की चूले हिला दी थी और अब पश्चम बंगाल में एक बर फिर से भीड ने कुछ इसी तरह की घटना को अंजाम देने की कोशिश की वहाँ साध्यों को नगन करके उन्हें मारा पीटा गया पश्चम बंगाल के पुरोलिया में जिन साध्यों के साथ पुरूरता की गई उनमें से एक मधुर गोस्वामी ने अपना दर्द बया किया है उन्होंने बताया कि साध्यों का दल गंगा सागर के लिए जा रहा था रास्ते में पुरोलिया में अच्छानक गाड़ी को रोका गया मधुर्गोस्वामी आगे बताते हैं कि उन्हों के साथ धक्का, मुक्की और मारपीट की गई गाड़ी को भी तोड़ फोड़ दिया गया इसके बाद पुलिस प्रशासन वहां पहुंचा साथू ने बताया कि वहां 200-300 के करीब लोग थे, बेहोश हो जाने के कारण उन्हें ठीक से याद नहीं है वहीं आपको बता दे कि भीर ने साथू पर लड़कियों को लेकर भगाने का आरोप लगाया था इस पर पेडित मधुर गोस्वावी ने बताया कि बाद में वो भी बेटिया आई और हमसे माफी माँगने लगी हमने कहा कि हमसे ही कोई पाप हुआ जो हमें ये दंड भोकता पड़ा आप क्या चाहते हैं वाले सवाल पर उन्होंने कहा कि वो खुछ नहीं चाहते हैं कोई सजा नहीं चाहते हैं उन्होंने बताया कि अब वो गंगा सागर भी नहीं जाएंगे क्योंकि उनकी गाड़ी तूट गई है सांती बताया कि अब वो अपने आश्रम को लोट रहे हैं वहीं अब इस घटना को लेकर पश्चिम बंगाल की सरकार और कानून ववस्था पर कई सारे सवाल खड़े होने लगे हैं उन्होंने उनकी सुरक्षित वापसी की भी ववस्था कराई बीजेपी के आईटी सेल के प्रभारी अमित वालमीर ने कहा कि राजी की सत्ताधारी टीमसी का गुंडा अनवर शेक खा इस हमले में हाथ है जो पश्चिम बंगाल पुलिस में सिविक वालिंटियर भी है वही अयोध्या सिरीराम जन्म भूमी के मुख्य पुजारी सतेंद्र दास ने भी इस घटना को लेकर पश्चिम बंगाल सरकार पर निशाना साधा है और सियम ममता बनर जी पर जोरदार हमला बोला उन्होंने कहा कि वहां की सियम का नाम ममता बनर जी नहीं बलकि मुमतास ख मामले का मामला भी उठाया आपको बता दे कि साधू से मारपीट के मामले में अब तक 12 गिरफतार हो चुके हैं बता दे कि साधू ने रास्ते में लड़कियों से रास्ता पूछा था इसके घटना हुई वह मकर सक्रांती स्नान में हिस्सा लेने गंगा सागर जा रहे थे प पूलिस ने चार बढद्माशवों को गोलिया मारी धर शल बीते दिन यूजाबाद में पूलिस और बढद्माशयों के बीच में मुटवेड हूई इस मुटवेड में चार बढद्माशů को गोली लगी है कहले बढबाशuesto को हॉस्पिटल में एडमिट करा गया है और उनक कोशिश की गई इन चारों बदमाशों ने पुलिस पर फारिंग कर दी पुलिस ने जवाबी फारिंग की जिसमें दो बदमाश सुमित और प्रिंस पुलिस की गोली लगने से घाल हो गए दोनों को नजदी की अस्पताल में भरती कराया गया है घाल बदमाशों के दो अन्य सा बदमाश आकिप और देवेंद्र को भी पुलिस ने गिरफतार कर लिया है गिरफतार चारों बदमाश 6 जनवरी को मोधी नगर में एक डॉक्टर को लूटने के लिए गए थे क्लिनिक बंद करके जाते समय बदमाशों ने डॉक्टर को घेर लिया था लेकिन लूट नहीं पा और बदमाशों को पुलिस द्वारा चेकिंग के दौरान रोकने पर दोनों बदमाशों ने पुलिस पर फायर कर दिया पुलिस ने भी जबावी फारिंग की तो दोनों बदमाश पुलिस की गोली लगने से घाल हो गए दोनों ही घाल बदमाश संजे और आदिल को नस्दी क की भॉस्पिटल में भरती कराया गया है पुलिस ने इन बदमाशों के पात से हाल ही में हुई लूट की घटना का सामान भी बरामत किया है आखरी खबर में बाट ठगी करने वाले गिरों की जहां नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी करने वाले गिरों का भंडा फोड हुआ है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनव में सरकारी नौकरी के नाम पर ठगी करने वाले गिरों का परदा फाश हुआ पुलिस इस गिरोग के सदस्यों को गरफतार कर उनसे पुछताच कर रही है इस कारवाई को UPSTF की टीम ने अंजाम दिया है अधिकारियों का कहना है कि आरोपियों से पुछताच में और भी खुला से हो सकते हैं पुलिस के अनुसार ये लोग सरकारी विभागों में नौकरी स से लेकर ट्रांसफर पोस्टिंग के नाम पर ठगी किया करते थे यूफी स्टीफ ने इस गिरोग के मास्टर माइंड के साथ साथ पांच आरोपियों को गरुफतार किया है वह इस मामले में यूपी स्टीफ के अपर पुलिस सदिक्षक विसाल सिंग ने बताया कि सरकारी व आधार पर चानबिन शुरू कर दी गई इसी बीच शुक्रवार को करीब साड़े तीन बजे मुख्विर की सुचना पर लखनों के थाना सुशांत गोल्फ सिटी पोलिस के सयोग से चापे मारी करके इस गिरोग के मास्टर माइंड सहीत पांच लोगों को गरुफतार करने म कामियाबी मिली है वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दे कि ये आरोपी आर एम एसेस नाम की संस्था बनाकर लोगों के साथ ठगी को अंजाम दे रहे थे वहीं यूपी स्टी अफ ने जिन आरोपियों को गरुफतार किया है उनमें अमित तिवारी नवीन कुमार राय सारी मात्रा में कई विभागों के काज़ात बरामत किये हैं आज हमने देखा कैसे चक्रवियों के चक्र में विपक्षी गठ बंदन के नेता पश्चिम मंगाल सरकार चार बदमाश और पांच ठक फसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खुलकर सब के सामने आगे चक्रवियो खुलासों के साथ बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं कैपिटल टीवी नमस्कार साथ चुड़ने के लिए शुक्रिया